मज़ो आज़की वीडियो में बात करेंगे सुरास 744 ST है और भाईो सुरास 744 F है भाईो दोनों ही ट्रैक्टरों के बारे में पूरी पूरी जानकारी देंगे कि दोनों ही ट्रैक्टरों में किया अंतर देखने को मिलता है क्यूंकि भाईो काफी समय से मेरे पास कुछ किसान के मैसेज्स आ रहे थे मेल वी आये थे कि ए डॉनोई ट्रेक्ट्रों का थोड़ा सध्itarian करके दिखाए तो फायो ऑई कि ओक ऑई डोनोई ट्रेक्ट्रों का comparison करेंगे बारी बारी से बताएंगे कि क्या अंतर है डोनों हुट्रेक्ट्रों में इदर खड़ा है सवरा 744 इस XT इधर खड़ा है FE तो भाईयो अगर सुरुवात अगर डिजाइन वाइज करें तो दोनों इस ट्रेक्टर देखने में सेम लगते हैं कुछ भी फरक नहीं है दोनों इस ट्रेक्टरों के अंदर कि सिर्फ अंतर आएगा तो XT का इधर और FE का अंतर आएगा बाकि डिजाइन वाइज दोनों इस ट्रेक्टर सेम है वहीं भाईयो अगर बात करें इसके मेंची जो इंजन है जहां से ट्रेक्टर ट्रेक्टरों में थोड़ा कंपेरिजन आता है इंजन के बारे में बात करें तो भाईयो स्वराज का जो 744 सेफ ही है यह प्रोपर 307 सीशी इंज इंजन है यह देख सकते हो भाईयो आप पर भाईयो वहीं बात करें अगर स्वराज 744 XT की तो इसके अंदर भाईयो सीशी का फरक आ जाता है इसके अंदर 3478 सीशी का एंजन मिलता है जोग कहीं ना कहीं 744 एफी से ज्यादा सीशी वाला एंजन है और भाईयो इसके 744 F-E जो है वो स्वराज क्लेम करती है कि 45-50 HP के ट्रेक्टर है वहीं बहुत अगर स्वराज 744 XT के बारे में बताऊं तो यह प्रॉपर 50 HP का ट्रेक्टर बताए कंपनी देती है वहीं बहुत पचास HP से ज्यादा काभी दम लगा देता है ट्रेक्टर काफी शांदार है जिसमें 8 आगे के और 2 पीछे के गेर दिये गए है वहीं बहुत एफ दस स्पीड गेरों के साथ ही है गेरों का सिस्टम सेम ही है कॉंस्टेंट मैस गेर बॉक्स के साथ दोनों ही ट्रेक्टर आते हैं और बहुत बहुत डुल क्लच के साथ ट्रेक्टर आता है वहीं आप आज़ा द। बहुँ है। क्वेरों॥ ज्रैक्टर भाईयो ये भी काफी शांदार है ए फी वी काफी शांदार हैं और एकरी बहुत। इस तो भायों बात करेंगे टाइर साइजिए आज TV के बारे में आजो है आए कि अमेLEग कि यह 56 का विए सकते भाई आभी कि में पावर श्टेयरिंग के साथ 75000 टेयर लगा हुआ है वहीं एफ है यह शीच चैनल का जो आप्सिन है वह आप्सिनल है आप पावर भी ले सकते हैं और साधा भी ले सकते हैं बाऊ पीछे वाले टायरों के बारें बता दूँ 24 through & 28 के दौनों के अंदर पीछे वाले टायर है बुडिएर के देख सकते और इसके अंदर वह चोडे 281 के टायर है और इसके अंदर भी चोडे 928 के टायर ही दिये गए हैं वह अपके मन मुताविक है कि आपको कौन सा टायर लेना है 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 घाईıld 744 सेफी पावर स्टेरिंग में भी आता है फोर ड्युवले के लित tutा बार करते हैं और भाई पीटियों के बारे में बता दूंग दोनों ट्रेक्ट्रों में अंतर है क्योंकि एंजन की सीची के हिसाब से पावर की हिसाब से पीडियों की छमता भी घठती बढ़ती है तो भाई इसके अंदर बैलिस एच्पी की प्रॉपर पीटियों मिलेगे आपको एक्षटी के अंदर वहीं एफ़ी के अंदर 40 एच्पी की पीटियों पावर मिलेगी पीटियों भायों एक हजार चक्कर और पांसो चालिश चकर दौनों का यह अप्शन दिया गया है हुआ है कि वहीं आपको पीछे सबी चीजे सेम मिलेंगे भाईयो एड़िस्टेवल सीट में लेगी रिफलेक्टर बोटल होल्डर और भायो दोनों ही ट्रेक्टरों के साथ आपको कंपनी फिटेट और वाल मिल जाएंगे भायो दोनों ही ट्रेक्टरों के साथ और भायो कीमत के बारे में बता दूँ कीमत में nav Analber भी नहीं हैं दनोंड ट्रेक्टरों की में लह वक्त्थ से पंद्राइर रुपि का अंतर पढ़ेगा दोनों ट्रेक्टरों कीमत में वह आप अपनी नजदी की सोरूम पर जाके पता कर लेना कि दोनों ट्रेक्टर का अंदर कितनी कीमत का अंतर है भाईयो ट्रेक्टर काफी शांदार है दोनों ही और मार्कीट में अत्यदिक विखने वाले ट्रेक्टर है और रिसेल वैल्यू भी काफी शांदार है दोनों ही ट्रेक्टरों की और भायो इसमें कई थारे मॉडल आते हैं 4 star, 3 star, 2 star भायो अभी यहां जो खड़ा है यह 3 star मॉडल है और यह XT का 4 star मॉडल ख़़ा है reverse PTO के साथ तो भायो यह था 1744 FE और 1744 XT का छोटा सा comparison वीडियो अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक जरूर कर देना शेयर कर देना रहो सके तो चैनल को भी जरूर से सब्स्टाइब कर लेना धन्यवाद जय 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 किसान सभी किसान वाईयों को राम राम